नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के साथ में तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा एससीएस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं 13 जुलाई के current affair हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में UPSC और अदर स्टेट पीसी एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का सेशन। देखिए, UPSC का 25 जुलाई से और EPFO का 15 जुलाई से हमारा नए पेड ग्रुप चालू होने वाले हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे आप लोग कॉल कर, कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। देखिए, हमारे जो सोशल मीडिया के नए पेजेस हैं, जैसे कि इंस्टाग्राम का हो गया study for civil dot services, और टेलीग्राम पर आपका है only current affair study for civil services और ओनली UPSC, UPSC का डेडिकेटेड चैनल है, ठीक है। टेलीग्राम पे है, ये ध्यान रखिएगा। हमारे जो Topics प्रीलिम्स और मेंस के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं वो हैं इंडिया और इटली का Joint Commission भी बैठा, ठीक, और क्या आर्थिक रूप से Cooperation सहयोग करने की बात हुई है, सारी चीज़ें देखेंगे। किस किस मुद्दों पे किस किस क्षेत्रों में हुई है, ये ध्यान रखने वाली बात है, ठीक। और अभी एक elephant reserve की बात करी गई है Chhattisgarh में, प्रपोज करी गई है, प्रस्तावित है, देखेंगे क्या उसमें अड़चने आ रही हैं, क्या इसमें जो है वे फॉरवर्ड हो सकता है। इंडिया का पहला नेशनल यानी कि राष्ट्रीय जो है science and technology research university बनाने की बात करी जा रही है, राष्ट्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी अनुसंधान विश्वविद्यालय, ठीक। और फजिल जो मैंगो होता है वो आपका ज्योग्राफिकल आपका इंडिकेटेड होता है, तो इसको अभी जो है एक्सपोर्ट किया गया है। और कौन-कौन से मैंगो की प्रजातियां हैं, कहाँ-कहाँ पे होती हैं, सारी चीज़ें देखेंगे। और एक्सपोर्ट करने में कौन संस्था मदद करती है ये भी देखेंगे इसमें, ठीक। लसीका फाइलेरिया, ये आपका जो है science का एक टॉपिक है। Lymphatic Filariasis ये किससे होती है, क्या-क्या इसके जो है दुष्प्रभाव होते हैं, कैसे कैसे हम बच सकते हैं, सारी चीज़ें इसमें देखेंगे। UPSC इस टाइप के बायोलॉजी वाले जो डिसीजेज वाले क्वेश्चन है वो सकता, पूछ लेता है। पिछली बार भी कोविड कोविड चल रहा था, उसने निमोनिया की एक नई वैक्सीन आई थी कॉन्जुगेट करके, न्यूमोकॉकल कॉन्जुगेट वैक्सीन, वो उसने पूछ ली थी, बच्चों में टीकाकरण के लिए लगाई जाती है, ठीक है। तो इसलिए हमें और भी चीज़ों पे देखना चाहिए ऑल अराउंड, ठीक है ना। ज़्यादा बहुत ज़्यादा न्यूज़ में भी है तब भी उसका हो सकता है वो ना पूछ के उसका बैकग्राउंड पूछ ले, और अगर कोई चीज़ छोटी है न्यूज़ में लेकिन उसका प्रभाव बहुत ज़्यादा है, ठीक, तभी के लिए वो लिखता है कि current current events of national and international importance. तो एक कोई बच्चा, क्योंकि निमोनिया से सबसे ज़्यादा बच्चे की डेथ होती है हमारे भारत में, उससे रिलेटेड अगर कोई वैक्सीन आई है तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, तो इसलिए जो है उसने वहाँ पे क्वेश्चन पूछा। ये समझने की ज़रूरत है कि डिमांड क्या है क्वेश्चन की, मतलब एग्जामिनेशन की डिमांड क्या है। अगर इसको समझ गए आप तो फिर आप जो है किस किसी भी तरीके से ग्रेजुएट हो, किसी भी स्कूल से हो, किसी भी कॉलेज से हो, आराम से आप उसको निकाल सकते हो, ठीक। Right guidance is more important, ठीक है। बाकी सेल्फ स्टडी तो करनी पड़ेगी, there is no alternative to that. अब देखिए पहला जो हमारा टॉपिक है इंडिया इटली का Joint Commission, यानी कि आपका जो है संयुक्त आयोग बैठा आर्थिक सहयोग के ऊपर। ये इक्कीसवां जो है सेशन था और ज्वाइंट कमीशन का। अब इसमें देखिए पीयूष गोयल जी भारत से और जो है लुइगी डी मायो, ये आपके फॉरेन अफेयर इंटरनेशनल Cooperation जो है मिनिस्टर हैं। और ये है आपका जो है मैप इटली का, इसमें एड्रियाटिक सी देखिए किधर किधर है, ये पिछली बार पूछी भी गई थी, ठीक है ना। तो ऐसे ये जो चीज़ें हम यहाँ पे देते हैं आपको, ये बहुत ध्यान से आप उसको जरूर किया करिए प्लीज़, ठीक। लेगोरियन सी अब की अब की बार हो सकता है और कोई पूछ ले। टायरहेनियन सी हो गई आपकी, गल्फ ऑफ टोरंटो हो गया, स्ट्रेट ऑफ स्ट्रेट वाले से जल डमरू मध्य वाले से रिलेटेड मैंने पूरा वीडियो दे रखा है, पूरे उसको कर लेना, उसके अलावा कुछ और करने की जरूरत नहीं है आपको, अपने यही only current affair चैनल पे मिल जाएगा, ठीक। स्ट्रेट ऑफ ओट्रेंटो है ये, गल्फ ऑफ वेनिस हो गया, गल्फ ऑफ टोरंटो हो गया, ठीक। इनकी लोकेशन अब आयोनियन सी हो गया, ठीक, स्ट्रेट ऑफ सिसली हो गया, ये सब करा रखा है उसमें, ठीक। तो मेडिटेरियन सी में पाए जाते हैं। और कौन कौन से जो है कंट्री से टच करता है इसका बॉर्डर इटली का, एक तो वेटिकन सिटी भी है, वो मत भूल जाना। वेटिकन सिटी छोटी सिटी है लेकिन ये है मतलब उसकी बॉर्डर टच करती है, देखिए ये है वेटिकन सिटी, ठीक है, ये कंट्री है। और फ्रांस हो गया, स्विट्जरलैंड हो गया, ऑस्ट्रिया हो गया, स्लोवेनिया हो गया, ऐसे ध्यान रखना, ठीक। और देखिए यहाँ पे जो हमारी बात हो रही थी कौन कौन से क्षेत्रों में जो है यहाँ पे आर्थिक सहयोग की बात करी गई है, वो है आपका फूड प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग यानी कि खाद्य प्रसंस्करण, आपका टेक्सटाइल, कपड़ा, लेदर, रेलवे, स्टार्टअप और promotion of small and medium enterprises, ठीक। लघु और मध्यम वर्ग के जो उद्योग है उनके ऊपर है। इसमें भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी और जो इटली के प्रधानमंत्री हैं उन्होंने मिलकर प्लान ऑफ एक्शन अडॉप्ट किया था 2020 में। उसमें और भी कुछ चीज़ें जोड़ी गई थी जैसे कि ऊर्जा संक्रमण, ठीक, एनर्जी ट्रांजिशन, technology और क्लाइमेट पार्टनरशिप, ठीक। और द्विपक्षीय मार्केट एक्सेस, मतलब कि हम आप हमारे प्रोडक्ट्स आपके यहाँ, आपके प्रोडक्ट्स हमारे मार्केट में आए और कोई भी टैरिफ बैरियर कोई ना लगाया जाए और ट्रेड, व्यापार और निवेश को बढ़ाया जाए, ये इस पे ज़्यादा जोर दिया गया है। एक्चुअली एक चीज़ और भी है, एक चीज़ यहाँ पे मैप में और समझने वाली है कि आपका सुएज कैनाल से होके जो भी ट्रांसशिपमेंट जाएगा, जो भी शिप जाएगी, जो भी गुड्स जाएंगे, वो सब इटली के जरिए होते हुए निकलते हैं, ठीक है ना। तो पहले भी क्या था कि जब इटली ने और ये सुएज कैनाल थी नहीं तो पानी के रास्ते जो रास्ता ढूंढा जाना था, तब जो है पहली बार लैंड रूट तो था ही था, लेकिन पानी के रास्ता, क्योंकि इटली उटली बहुत ज़्यादा जो है यहाँ पे टैक्स वैक्स वसूलते थे तो पानी के रास्ते जो रास्ता ढूंढा गया था भारत का, वो वास्को द गामा पोर्तुगीज जो थे, वो अठारह सॉरी चौदह सौ अट्ठानवे में आए थे भारत में। कहाँ पे आए थे, कौन से जो है हिस्से में आए थे पहली बार और किससे मिले थे, उसका आप लोग को जो है कमेंट करके बताना है। ठीक, एक गुजराती भी उनके साथ था, उसका भी नाम बताइएगा जरूर। तो ये वाली चीज़ है। अब यहाँ पे देखिए ये तो हो गई, और नॉन टैरिफ बैरियर भी की बात भी हो गई। अच्छा, नॉन टैरिफ बैरियर आप समझ रहे हो, कोई मानक कह दें कि भैया गुड्स आपने मान लीजिए भेजा कोई और उसको कह दिया कि हाँ टैरिफ बैरियर तो आपने नहीं लगाया बहुत ज़्यादा, मतलब टैक्स वैक्स नहीं लगाया, लेकिन आपने कह दिया कि नहीं ये स्टैंडर्ड्स के ऊपर हमारे जो है नहीं पूरा बैठ रहा है, तो आपने वैसे ना मना करके तो इनडायरेक्टली मना कर दिया, तो उनको इन सबको जो है नॉन टैरिफ बैरियर बोलते हैं। ठीक, इंडिया ने अभी ये भी कहा है कि इशू जो है रेज किया कि भैया जो कोविन वाली हमारी है ना वैक्सीन के जिसके थ्रू हम देते हैं और सर्टिफिकेट देते हैं, तो उन्होंने कहा कि उसको भी आप रिकॉग्नाइज कर लो और उसके जरिए जो है हम ट्रैवल लेवल कर सकते हैं, रिस्ट्रिक्शन कम कर सकते हैं, बिजनेस वीज़ा और सोशल security बेनिफिट। अच्छा, ये सामाजिक सुरक्षा बेनिफिट ये होते हैं कि मान लीजिए कोई इंडियन जो है वहाँ पे वर्क कर रहा है इटली में, तो वहाँ के इटली के में जो है अपना कुछ ना कुछ पीएफ टाइप का, भविष्य निधि टाइप का जमा करता होगा, तो उसको वहाँ पे वो मिल जाए जब वो मान लीजिए वापस आ रहा है इंडिया, या जो भी है इंडिया में वापस आ गया तो इंडिया से मिल जाए, तो इस तरीके से जो भी वो खुद जमा करता है, ठीक, इसके कई सारे जो है एग्रीमेंट होते हैं, टोटलाइजेशन एग्रीमेंट होता है और भी सारे एग्रीमेंट होते हैं एग्रीमेंट, तो वो अगर हो जाए तो बढ़िया है कि हमारे इंडियन वर्कर्स जो है उनकी भी सामाजिक सुरक्षा हो सकती है वहाँ पर, उनके भी पेंशन टाइप से या फिर जो बीमा इंश्योरेंस ये सब मिल सकता है उन्हें। ठीक, इंडिया इटली का इकोनॉमिक Cooperation देखा जाए तो काफ़ी तेज़ी से बढ़ा है। हमारा जो द्विपक्षीय जो आपका ट्रेड है, जो व्यापार है, वो काफ़ी मतलब बढ़ गया, बारह गुना बढ़ गया दो अगले पिछले मतलब बीस साल में, और बायलैटरल ट्रेड जो है वो भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। हमने एमओयू भी किया है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग आपके किया है हेल्थ सेक्टर में भी। ठीक, इटली सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ था, आप लोग को याद होगा कोविड के टाइम पे शुरुआत में। ठीक, और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है आपका प्रत्यक्ष रूप से जो निवेश आता है आपका इटली से इंडिया में, वो भी दो बिलियन पर रीच हो चुका है यूरोज। ठीक, दो बिलियन यूरोज की बात हो रही है यहाँ पर। ठीक, और ये जो इंडिया और इटली के बीच में एक डीप जियोपॉलिटिकल पोटेंशियल भी है, जैसा मैंने आप लोग ऊपर बताया ना, भू राजनीतिक जो है एक सिग्निफिकेंस भी है इटली की। मेडिटेरेनियन सी में ऐसी जगह पे वो लोकेटेड है कि जो भी ट्रांसशिपमेंट जाता है जाता वहीं से ही है। ठीक, तो लो लीडिंग रूट है इंटरनेशनल समुद्री जो रास्ता है मेडिटेरेनियन सी का, वो एक तरीके का जो है चोक पॉइंट वहाँ पे बनता है। तो जो भी अराइवल शिप का कार्गो का है ना जो होता है वो उसी के थ्रू होता है। तो हमारे अच्छे रिश्ते इटली से हों तो ज़्यादा फायदा होगा। ठीक, प्यार मोहब्बत से सारे हमारे जो है व्यापार हो जाए, उससे बढ़िया वो उससे बढ़िया और कुछ हो ही नहीं सकता है। अगला जो हमारा टॉपिक है, यहाँ पे देखिए एक ये है कि elephant reserve यानी कि एक जो है आपका हाथी से संबंधित एक का अभयारण्य बनाने की बात करी जा रही है और ये प्रपोज किया गया था Chhattisgarh में। अब ये प्रपोज हुआ था 20 साल पहले। अब क्या हो रहा है कि अभी इसमें कंट्रोवर्सी हो गई है और इस जो रिजर्व की बात की जा रही है इसका नाम है Lemru elephant reserve. Lemru elephant reserve कहाँ पर है? Chhattisgarh में है, ठीक। अभी यहाँ पे कंट्रोवर्सी क्या है कि जो principal chief conservator of forest होता है किसी भी स्टेट में जो है environment से संबंधित सबसे बड़ी पोस्ट होती है principal chief conservator of forest wild life, ठीक। तो उसको जो है आपका जो स्टेट का फॉरेस्ट और environment डिपार्टमेंट है और Chhattisgarh राज्य का, उसने कहा है कि भैया इस रिजर्व की जो एरिया थी पहले प्रपोज थी उन्नीस सौ पचानवे स्क्वायर किलोमीटर, इसको घटा के 450 स्क्वायर किलोमीटर कर दो। इसके पीछे जो आ, कारण है वो ये है कि काफ़ी टाइम से चल रहा था, उसमें हम नहीं जाएंगे, आ, मतलब कब से पहले बोला गया और वो history में इतने जाने की जरूरत नहीं है। सबसे पहली बात तो है लेमरू ये आपका elephant reserve है और ये Chhattisgarh में स्थित है और यहाँ पे इसकी जो जो एरिया है रिजर्व की वो घटाने की बात इसलिए करी जा रही है क्योंकि यहाँ पे कई सारे कोल की माइंस हैं, ठीक। तो कोल निकालने के चक्कर में और जो है खाली उसको जो है छोटा किया जा रहा है। और यहाँ पे इसका उद्देश्य ये है कि जो एलिफेंट्स हैं आपके Chhattisgarh में आते हैं उड़ीसा और झारखंड से, तो उनको जो है काफ़ी ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट होता है, तो इसलिए इसको बनाया जा रहा था लेमरू को। अब अगर आप उसको जगह को छोटा कर दोगे तो कॉन्फ्लिक्ट बढ़ेगा, घटेगा थोड़ी ना। तो ये वाली चीज़ है। लेकिन अभी principal chief conservator of forest को जो है स्टेट के environment और फॉरेस्ट मिनिस्ट्री से आया कि नहीं आप इसको कम करिए, तो इस पर ये कंट्रोवर्सी हो गई है। और रिजर्व जो है ये पार्ट है किसका, इसका एलिफेंट कॉरिडोर का, यानी कि हाथी गलियारा जो है, हाथी जैसे मैंने आप लोगों को बताया था, मान लीजिए दो पैचेस हैं, ठीक, एक जगह उसने अपना पूरी घास पत्ती सब खत्म कर दी तो फिर वो दूसरे पैच पे चला जाता है, ठीक, फिर यहाँ पे खत्म करी तब तक यहाँ पे उग गई तो फिर वापस आ गया। तो ये जो है जो बीच का ये है इसको बोलते हैं एलिफेंट कॉरिडोर, या फिर क्योंकि इस पे ही रास्ते को ये चलते हैं नेचुरली इनको याद रहता है, ठीक। तो एलिफेंट जो ये हाथी गलियारा है इसको यूज करते हैं। तो ये रिजर्व फॉरेस्ट हाथी गलियारे कौन से उसको कनेक्ट करता है? लेमरू जो कि कोरबा में है, बडल खोल यानी कि जशपुर में है, और टमोर टमोर पिंगला जो है आपका सुरगुजा में है ये, ठीक। और सितंबर में वही सारी बातें बताई गई हैं कि environment जो मिनिस्ट्री है यहाँ की फॉरेस्ट वाली, उसने इनको कम कर दिया। कारण वही बताया है कि भैया जो है आपका कोल ब्लॉक थे पहले, और कोल ब्लॉक के लिए कई लोगों से बात भी कर ली थी इन्होंने, कई सारे जो विलेजर्स हैं उनसे जो है लैंड भूमि अधिग्रहण की बात कर ली थी। तो अब इन्होंने कहा है कि अब इसको कम कर दो क्योंकि हम तो उस, मतलब बाकी लोग से हो गई और कोल वोल भी हमें निकालना है, ठीक। तो एक तरीके से अगर आप इसको बिग पिक्चर देखो तो ये है डेवलपमेंट, ठीक, वर्सेस आपका environment.
ठीक, environment में ही आपका जो है ये वाइल्ड लाइफ लाइफ सब आते हैं, ठीक है ना। तो ये एक तरीके की डिबेट है, अगर ऐसे कुछ इस तरीके का आता है या फिर क्वेश्चन इस तरीके का आता है सब्जेक्टिव में तो आप इसको भी लिख सकते हैं। अच्छा, जो लेमरू रिजर्व है ये आपका हसदेव अरण्या फॉरेस्ट का है, ठीक, जो कि बहुत ही ज़्यादा जो है डाइवर्स है, विविधता बहुत ज़्यादा है यहाँ पे वाइल्ड लाइफ की, ध्यान रखिएगा। कोल डिपॉजिट्स भी हैं, इसीलिए जो है यहाँ दिक्कत हो रही है। हसदेव अरण्या फॉरेस्ट कहाँ पर आया? Chhattisgarh में आया। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को ध्यान रखनी चाहिए, बीच में से क्वेश्चन पूछ लेता है वो, ठीक। और यहाँ पे जो है गवर्नमेंट ने प्रपोज किया था, अलॉटेड माइन को अलॉट कर दिया था, फिर वो सारी चीज़ें इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें। सिर्फ यही है कि जो है कहाँ पे स्थित है, कौन-कौन से फॉरेस्ट की बात हो रही है, रीज़न क्या था, और जो है कॉरिडोर जो एलिफेंट गलियारा जो है वो क्या चीज़ होती है, ठीक। रिजर्व फॉरेस्ट हमारी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि देखिए रिजर्व फॉरेस्ट होते हैं तो सबसे ज़्यादा जो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करी जाती है फॉरेस्ट में, अगर देखा जाए तो भूमि में, फॉरेस्ट लैंड में, तो वो रिजर्व फॉरेस्ट की की जाती है। बिल्कुल कुछ टच नहीं किया सकता वहाँ पे, ना कोई पत्ता जो है कटाई की जा सकती ना किसी तरीके से, ठीक। तो ये रहेंगे तो प्रिजर्वेशन वाली बात होगी, मतलब बिल्कुल अनछुआ टाइप का जो है फॉरेस्ट होगा, नेचुरली ग्रो करेगा, ठीक। तो ये चीज़ है। और यहाँ पे पीछे देखा गया है कि काफ़ी हाथी, हाथियों की डेथ भी हुई है, काफ़ी जो है लोगों की डेथ भी हुई, ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट बढ़ रहा है। तो इस एरिया को अगर आप छोड़ दो तो एलिफेंट अपना वो अपना एरिया उनको मिल जाएगा, मनुष्य तो अपना एरिया ढूंढ ही ले रहा है यार, दूसरे में ना जाए, ये सारी चीज़ें हैं बात, ठीक है। तो ये हुआ। अगला हमारा जो टॉपिक है वो है science एंड technology से, और इसी से संबंधित आज का क्वेश्चन भी है, तो थोड़ा ध्यान से इसको सुनिएगा। भारत का पहला राष्ट्रीय विज्ञान और प्रौद्योगिकी अनुसंधान विश्वविद्यालय की बात करी जा रही है, इंडिया का पहला first national science and technology research university. अब देखिए जो हमारे नए मिनिस्टर ऑफ स्टेट बने हैं independent charge science and technology के, और मतलब ये जितेंद्र सिंह जी जो हैं, इनके पास देखो कितने सारे पोर्टफोलियो हैं, मतलब गजब, ठीक है। तो आपका department of science and technology से इन्होंने कहा है कि आप एफर्ट लगाइए, एक पहली मतलब national science and technology research university बनाओ जो कि लेवरेज करे, फायदा उठाए जो भी हमारी रिसर्च करने की स्ट्रेंथ है, ठीक। हमारे पास भारत में कई सारे स्वायत्त अनुसंधान और विकास वाले संस्थान हैं, उनका उपयोग करो, रिसर्च की जो उनकी स्ट्रेंथ है उसका उपयोग करो। आपका जो है, जो कि ये, ये सारे सारे किसमें काम कर रहे हैं, science एंड technology में, उनका उपयोग करके समाज की बेहतरी में, देश के डेवलपमेंट में काम आए, ये चीज जो है इंश्योर करो इस वाली यूनिवर्सिटी को बनाकर। क्या नाम है? National science and technology research university. इसमें देखिए मेन चीज यही है कि इंडिया में अभी रैंकिंग काफी अच्छी हो गई भारत की, जो रिसर्च के हम जो पब्लिकेशन करते हैं, ठीक, तो जैसे कोई भी शोध प्रकाशन हम जो निकालते हैं किसी चीज से, रिसर्च से, science एंड technology में, तो उसमें नंबर अगर देखा जाए तो थर्ड हो गए हम पूरी दुनिया में, और गुणवत्ता अगर क्वालिटी देखा जाए रिसर्च पब्लिकेशन की तो हम दुनिया में नाइन्थ नंबर के हो गए हैं। तो ये रैंक की इंप्रूवमेंट हुई है, ठीक। और हमारे जो science एंड technology वाले science के जो जर्नल्स हैं उन्होंने मतलब इसको जो है पहचाना है।
और इंडिया की रैंकिंग पहले चौदह थी क्वालिटी में, अब नाइन्थ हो गई, जो कि अच्छी बात है। लेकिन हम यहाँ नहीं रुकना चाहते हैं। जितेंद्र सिंह जी कह रहे हैं कि हम टॉप फाइव में आना चाहते हैं, क्वालिटी को और अच्छा करना चाहते हैं हमारे रिसर्च पेपर्स की। जब हम पचहत्तरवा साल अपनी इंडिपेंडेंस का मनाए तब तक हम पांचवें में आना चाहते हैं, ये वाली बात है। अब देखिए मेन चीज़ है यहाँ पे कुछ जो है science एंड technology संबंधित कुछ इनिशिएटिव जो ऑलरेडी लिए गए हैं उनकी स्कीम के बारे में यहाँ पे दिया गया है। तो इन्होंने यहाँ पे ये कहा है कि हमें ज़्यादा एकाग्रता फोकस करने की ज़रूरत है कि जो भी बेनिफिशरीज हैं हमारे मानव संसाधन वाले जो हमने स्कीम निकाली, जैसे कि मानक, ठीक, inspire, doctoral, post doctoral fellowship, other scheme जो है, इन सब पे फोकस करो, इनको भी इन्वॉल्व करो। 2022 तक ये है आपका दोस्त, यानी कि department of science and technology का ये टारगेट है कि हम 7500 एसटीआई जो कि स्टार्टअप बनाने चाहिए उनको, ठीक, science एंड technology वाले जो इंस्टीट्यूट है उनको स्टार्टअप उससे बनाओ, पचहत्तर सौ काफ़ी है। साढ़े सात लाख स्टूडेंट लगाओ जो कि छः से दसवीं क्लास के बीच में पढ़ते हैं, ठीक, छः से और दसवीं में भी हो सकते हैं, जिनको मानक अवार्ड प्रोग्राम में जो लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इन सबको जो है हमारे हमें 2022 तक लाना है, ठीक, पचहत्तर सौ स्टार्टअप और साढ़े सात लाख स्टूडेंट्स को हमें इन्वॉल्व करना है science एंड technology में। जब इनको लाओगे आप स्टूडेंट्स को तभी तो वहीं यही लोग तो जाएंगे फिर यूनिवर्सिटी में, विश्वविद्यालय बनाया जा रहा है ना। तो मानक अवार्ड क्या है, इंस्पायर आपका ये वाला जो है इंस्पायर स्कीम क्या है, इसके बारे में अभी जानेंगे। अच्छा, सिग्निफिकेंस क्या है, महत्व क्या है भैया इस यूनिवर्सिटी का? देखिए इसका उद्देश्य यही है कि जो हमारी रिसर्च के जो ऑटोनोमस रिसर्च एंड डेवलपमेंट वाले जो संस्थान है और science एंड technology में काम कर रहे हैं, उनको जो है यार जोड़ो, उनसे उनकी जो डेटा निकाल रहे हैं, उनकी जो रिसर्च हो रही है उससे उसको कंपाइल करके ज़्यादा ज़्यादा उसका अनुप्रयोग करो, एप्लीकेशन देखो, और जो कि मानवता का, देश का और जो है समाज का जो है उद्धार कर सके, ठीक। तो ये वाली चीज़ है। और मीडियम से लॉन्ग टर्म के जो है science एंड technology वाले विकास करो, और जो है इसको साथ ही साथ प्लानिंग और फाइव ईयर प्लानिंग भी निकालो science एंड technology से संबंधित इस यूनिवर्सिटी का काम रहेगा। जो पॉलिसी, जो नीतियां हैं, उनको आपका जो है रिसर्च इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी के साथ में चार स्किल पॉलिसी वाली बात करेंगे। चार स्किल पॉलिसी क्या है ये कमेंट करके आप लोगों को बताना है, ठीक। और जो है यूनिवर्सिटी science पार्क पॉलिसी बनाओ, और जो भी एक्सपर्ट के ओपिनियन है उनका यूज करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा जो है बेनिफिट कराओ इस यूनिवर्सिटी का। देखिए इंस्पायर जो स्कीम है और मानक जो अवार्ड्स हैं उनके बारे में जान लेते हैं। इंस्पायर का फुल फॉर्म है इस योजना का, innovation in science pursuit for inspired research. मतलब अगर इसका हिंदू उच्चारण हम लोग करें तो ये है कि हमें science की तरफ जो है नवीन जो है विचार के साथ में, नवाचार के साथ में देखना है, फॉलो करना है, इंस्पायर्ड रिसर्च करना है, ठीक। इंस्पायर्ड रिसर्च मतलब प्रोत्साहित होकर, हमें किसी से प्रोत्साहन मिल के या फिर इंस्पायर होकर हमें रिसर्च करना है, जैसे कि समाज के लिए कल्याण करना, ठीक, अपना जो है देश के लिए जो है बढ़िया से बढ़िया चीज़ें लेके आना science एंड technology का। तो ये एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है आपका दोस्त का, यानी कि department of science and technology का, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंतर्गत।
और इंस्पायर अवार्ड जो होते हैं वो बोले जाते हैं मानक, ठीक, इसी के अंतर्गत जो है इंस्पायर अवार्ड दिए जाते हैं, मानक इसको बोलते हैं। मानक का फुल फॉर्म क्या है आपका? Million minds augmenting national aspirations and knowledge. वो बच्चों से संबंधित है, उनके जो दिमाग है उसको जो है हम बढ़ावा दें उसको, ताकि जो भारत की जो है आकांक्षाएं हैं और जो नॉलेज है उसको बढ़ावा मिले, ठीक। तो ये चीज़ें ये भी दोस्त के अंतर्गत है। और ये किसका, इसको लागू करने के लिए, मानक को लागू करने के लिए कौन है? नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन। मैं इसको ध्यान दे के ज़्यादा जो एम्फेसिस करके इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि यहीं से क्वेश्चन पूछेगा। अगर मान लीजिए उसने पूछ लिया कि बताइए कि नेशनल इनोवेशन फाउंडेशन क्या एग्जीक्यूट करता है, क्या लागू करता है, तो इंस्पायर नहीं, मानक को आप करके आना, ठीक है। और ये ऑटोनोमस बॉडी है आपकी इनोवेशन फाउंडेशन, और इसका एम यही है कि जो भी बच्चे छठी से लेकर दसवीं क्लास तक पढ़ रहे हैं उनको मोटिवेट किया जाए science एंड technology की फील्ड में। ऑब्जेक्टिव यही है स्कीम का, टारगेट करें एक मिलियन यानी कि एक दस लाख, सॉरी दस लाख ओरिजिनल आइडियाज निकालो, नवीनतम जो है विचार निकालो, रचनात्मक और नवो नवोन्मेषी जो है सोच को बढ़ावा दो, science और सोसाइटल एप्लीकेशन के लिए, समाज के लिए अनुप्रयोग में लाने के लिए, और एक कल्चर ऑफ क्रिएटिविटी, ठीक है ना, और इनोवेशन थिंकिंग को बढ़ावा दो स्कूल चिल्ड्रन में, ठीक। वो अभी अंत क्या होता है, अभी ये होता है कि इसको मतलब क्लास पास करनी है, फॉर्मूला रट लो, उसका क्या अनुप्रयोग, क्या क्या देखो होना क्या चाहिए। पहले तो देखो रीडिंग है, पढ़ोगे नहीं तो कैसे लर्न करोगे, फिर लर्निंग है, फिर अंडरस्टैंडिंग है, फिर नॉलेज है, और नॉलेज को विजडम बनाना तो एप्लीकेशन करना आना चाहिए। अगर आप रीडिंग नहीं करोगे, लर्निंग नहीं करोगे तो अंडरस्टैंडिंग कैसे करोगे, अंडरस्टैंडिंग नहीं कर पाओगे तो नॉलेज कैसे बनेगी। और क्योंकि आप अप्लाई कर ही नहीं रहे हो जो पढ़ रहे हो, खाली आपको ये पता है कि जीडीपी क्या होता है, जीडीपी कैसे निकालती है, कैसे इसको जो है, कैसे इसका जो है प्रैक्टिकल लाइफ में इसको लाना चाहिए, ये सब नहीं पढ़ोगे तो कैसे काम होगा, ठीक। तो ये वाली चीज़ है। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है आपका फाजिल आम को GI certified जो फाजिल आम है अभी उसको एक्सपोर्ट किया गया, ठीक, बहरीन में। और इसके चलते जो है ये किसने एक्सपोर्ट किया, क्या चीज़ें हैं, मैंगो का एक्सपोर्ट से संबंधित यहाँ पे ये टॉपिक है। इंडिया ने अपना मैंगो एक्सपोर्ट के लिए जो है नए नए कंट्री खोजना स्टार्ट कर दिया है। अभी बहरीन में क्या हुआ था, हमने एक फेस्टिवल रखा था, उसमें कई सारी वैरायटीज़ हमने जो है वहाँ पे शोकेस करी थी हमारे यहाँ की मैंगो की वैरायटीज़। और अब उसकी वजह से क्या है कि हम वहाँ पे हम उनको एक्सपोर्ट कर रहे हैं, स्टैंडर्ड हाई रख रहे हैं, और जो है लॉजिस्टिक्स के कई सारे प्रॉब्लम है कोविड नाइन्टीन के बावजूद भी हम जो है उनको आसानी से एक्सपोर्ट कर पा रहे हैं, ठीक। कौन कौन सी नाइन वैरायटी जो एक्सपोर्ट करी गई GI certified, खिरसा पत्ती। अब देखो यहाँ पे जो नाम है वहाँ पे हो सकता है आपसे पूछ ले कि बताइए इनमें से कौन सा मैंगो का नहीं है, इस तरीके से पूछेगा, या फिर कौन सा मैंगो का है, तो आप लोग को याद रखना चाहिए खिरसा पट्टी मालदा वेस्ट बंगाल, लखन भोग मालदा वेस्ट बंगाल, फजली या फिर फाजिल जो है मालदा वेस्ट बंगाल, दशहरी मलियाबाद ये सबको पता होगा, आम्रपाली और चौसा मालदा वेस्ट बंगाल, और लंगड़ा जो है नदिया नादिया जो वेस्ट बंगाल से, ये सारे एक्सपोर्ट किए गए। ये काफ़ी बड़ा इनिशिएटिव था। अभी मैंगो एक्सपोर्ट पोटेंशियल को हम लोग और बूस्ट कर रहे हैं ईस्टर्न रीजन के।
ठीक, ताकि मिडिल ईस्ट कंट्रीज को हम भेज सकें। मिडिल ईस्ट कंट्री कौन से होते हैं? जैसे सऊदी हो गया, बहरीन हो गया, कतर हो गया, ये पर्शियन वाले, गल्फ वाले, ठीक है। और geographical इंडिकेशन वाले जो है, आइडेंटिफिकेशन वाले जो सर्टिफाइड Fazil Mango है, उसको हम मालदा डिस्ट्रिक्ट से बनाते हैं, जैसे और एक्सपोर्ट किया गया बहरीन में। अभी क्या हुआ था कि हमने कंसाइनमेंट भेजा Fazil Mango का और एक्सपोर्टेड बाय किसने किया था? अपेडा ने। अपेडा जो है क्या है आपका, ये एक्सपोर्ट में मदद करता है agriculture और जो उससे प्रसंस्कृत जो फूड प्रोडक्ट्स होते हैं उनको एक्सपोर्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी है, ठीक। तो इसके बारे में जरूर कमेंट करिएगा क्या चीज़ें हैं। और ये रजिस्टर्ड जो है दो एंटरप्राइजेस थे, डीएम एंटरप्राइजेस कोलकाता के, और इसको इंपोर्ट किसने किया, ठीक, तो एक्सपोर्ट तो डीएम एंटरप्राइजेस ने किया कोलकाता में, और इसको जो है किसने, अपेडा ने जो है इनको सर्टिफिकेट दिया होगा, हाँ भैया करो, ठीक सर, अच्छा आम भेज रहे हो। और इंपोर्ट किसने किया? अल जजीरा बहरीन ने किया, ठीक। अब बहरीन का नाम आ रहा है तो उसकी लोकेशन भी देखो, ठीक, पर्शियन गल्फ में टच करता है कि भैया रेड सी में टच करता है, ये सब चीज़ें देखना पड़ेगा। वैसे यहाँ पे बता दूं पर्शियन गल्फ से टच करता है, ठीक। अपेडा जो है ये काफ़ी सारे मेजर्स ले रहा है, इनिशिएटिव ले रहा है कि मैंगो को जो है एक्सपोर्ट बढ़ाया जाए ऐसे जगह जगहों पर जहाँ पर पहले हम एक्सपोर्ट नहीं कर रहे थे, ठीक। और इसीलिए अभी जो है इन्होंने वर्चुअल बायर सेलर वाला फेस्टिवल रखा था मैंगो को एक्सपोर्ट करने के लिए बहरीन में, और शिपमेंट अभी भेजा गया। अपेडा ने ऑर्गेनाइज किया था एक mango promotion programme Doha Qatar में जो है यहाँ पे हुआ था ये, और नाइन वैरायटी जो ऊपर मैंने बताई थी उनको जो है वहाँ पे दिखाया गया था, शोकेस किया गया था। उत्तर प्रदेश और वेस्ट बंगाल की ये थी, और अभी जो है फाइनली इंपोर्ट कर लिया है फैमिली फूड सेंटर के द्वारा जो है ये आपका अल जजीरा जो ऊपर था, ठीक। पहली बार ये जो है सेशन, ये सीज़न में, इस सीज़न में हमने शिपमेंट किया है 2.5 metric ton of GI certified Bangna Banganapalli और अदर वैरायटी सुवर्ण रेखा मैंगोज को। अच्छा, सुवर्ण रेखा एक रिवर का नाम है, बताइए कहाँ, किस राज्य से, भारतीय राज्य से बहती है, ठीक। तो 2.5 मैट्रिक टन बहुत बड़ा कंसाइनमेंट है। बंगनापल्ली और सुवर्ण रेखा मैंगोज को भी हमने सो जो है जहां से लिए जाते हैं इनको भी अभी कंसाइनमेंट के जरिए भेजा था। और ये जो फार्मर हैं ये कृष्णा और चित्तूर डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश रिसेंटली यहाँ से लिए गए थे ये वाले मैंगो। लेकिन मैंने क्वेश्चन क्या पूछा, सुवर्ण रेखा रिवर कहाँ से बहती है। अच्छा, बैकग्राउंड अगर समझ लें, पृष्ठभूमि समझ लें, तो मैंगो प्रमोशन प्रोग्राम हमने रखा है बहरीन में। सोलह वैरायटी जो है इसको दी गई थी, इसमें दिखाई गई थी, शोकेश की गई थी फ्रूट की, और तीन जो है जीआई टैग्ड वाली हैं। अब दो हो सकता है कि उसमें ये भी भूल ले कि मैंगो की बताइए कौन सी जीआई वाली है और कौन से राज्य से संबंधित है, ठीक। तो खिरसा पट्टी और लक्ष्मण भोग जो है वेस्ट बंगाल से है, ठीक है, फाजिल भी है, और जादालू जो है आपकी बिहार से है। अलग से क्वेश्चन बन सकता है। मैंगो प्रोडक्शन भारत में बहुत बड़ा है, मतलब आप समझो कि मैंगो को वैसे भी जो है राजा बोला जाता है फ्रूट्स का, और इसको कल्प वृक्ष भी बोला जाता था, ध्यान रखना हमारे जो है एंशियंट स्क्रिप्चर्स में।
जो हमारे पुराने जो है प्राचीन शास्त्रों में कल्प वृक्ष बोला जाता है किसको, कि, आ, मैंगो को, ठीक, जो कि मतलब विश ग्रांटिंग ट्री, कुछ भी विश मानो मांगो वो देता था, ठीक, ऊपर से टपका आम प्रसाद मिल गया, तो ये वाली चीज़ है। और जो भारत में कई सारे स्टेट्स में ही होता है, जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, को-, को-, कर्नाटका और जो है अभी वेस्ट बंगाल तो हो ही गया। अल्फांसो सबसे ज़्यादा जो है, अ, एक्सपोर्ट सबसे अच्छी वैरायटी माना जाता है। केसर, तोतापुरी, बंगनपल्ली, ये सब लीडिंग एक्सपोर्ट वैरायटीज़ हैं इंडिया से। अल्फांसो को जो है यूके ने पीछे जो है कुछ साल पहले मना कर दिया था, एक तरीके का नॉन टैरिफ बैरियर बता दिया था, कह दिया था इसमें काफ़ी बैक्टीरिया है, ये सब है, फालतू चीज़ें बता के जो है उनको इम्पोर्ट नहीं किया था अपने यहाँ, ठीक। तो ये होता है नॉन टैरिफ बैरियर, ठीक। और इसमें तीन, अ, फॉर्म जो है होते हैं जो एक्सपोर्ट हम लोग करते हैं। एक तो बिल्कुल जो है फ्रेश मैंगो हो गया, मैंगो पल्प हो गया, ठीक, आ, आम का गूदा और जो है आम के टुकड़े, तो ये सारे जो है हम एक्सपोर्ट करते हैं। अपेडा देखिए यहाँ पर है, ये एपेक्स बॉडी है, सबसे ऊपर वाली बॉडी जो ट्रेड एक्सपोर्ट बढ़ाती है आपकी agriculture प्रोडक्ट्स की इंडिया में। और ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री के अंतर्गत आता है। क्यों? क्योंकि भैया व्यापार होता है तो ट्रेड होता है जहाँ पे भी, तो वो कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंतर्गत ही आएगा, ऐसे याद रखना। और ये दिल्ली में इसका जो है हेडक्वार्टर है और इसका जो पर्पज़ है ये एक्सपोर्ट का प्रमोशन करना है agriculture और प्रोसेस्ड फूड प्रोडक्ट्स का। अगला जो हमारा टॉपिक है वो आप लोग को पता है, ज़्यादातर आप लोगों ने देखा भी होगा, लसीका फाइलेरिया यानी कि Lymphatic Filariasis. कई लोग को आप लोगों ने देखा होगा पैर बहुत ही मोटा हो जाता है एक, ठीक है ना, और वो मतलब इसी, इसी की वजह से होता है, ठीक। ये जो है Lymphatic Filariasis की वजह से। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अभी क्या है कि इसका टीकाकरण लगाने की बात करी है, ड्रग मतलब सॉरी बात करी है, ताकि उन्मूलन हो सके, एलिमिनेशन हो सके Lymphatic Filariasis का, और वो पहला स्टेट बन जाए भारत में जो कि अपना ड्रग्स वापस से चालू कर रहा है सेकेंड वेव ऑफ कोविड के बाद, ठीक। मतलब फिलेरियासिस को हटाने के लिए भी जो है ड्रग कोविड की जो सेकंड वेव आई थी उसके बाद पहला राज्य ऐसा बन जाए जो उसके उन्मूलन के लिए ड्रग्स को मास उसमें ड्रग्स को फैला रहा है, सबको दे रहा है, ठीक। तो लसिका, लसिका फिलेरिया के बारे में अगर समझे तो ये एक पैरासिटिक डिजीज है, ठीक, परजीवी के, परिजीवी, परजीवी के द्वारा होता है ये। और इसकी तीन स्पीशीज होती हैं, माइक्रोस्कोपिक और बहुत छोटे-छोटे, अ, थ्रेड मतलब धागे जैसे वॉर्म जैसे होते हैं ये। और जो एडल्ट वॉर्म होता है, जो वयस्क जो वॉर्म होता है, वो, अ, इंसान के लिम्फ सिस्टम में जीवित रहता है, ठीक। जो लिम्फ सिस्टम है यानी कि लसीका जो प्रणाली है वो बॉडी में क्या करती है, फ्लूइड को बैलेंस करती है और इन्फेक्शन से फाइट करती है। कई लोग को आपने लोगों ने देखा होगा तो मतलब जो है हाइड्रोसील हो जाता है और जो है काफी फूल जाता है। वो यही है कि फ्लूइड को बैलेंस नहीं कर पाता है, पानी जो है रुकने लगता है शरीर में, और जब पानी शरीर में रुकने लगता है तो इन्फेक्शन होने लगते हैं, कई सारे बैक्टीरिया फैक्टीरिया गंदी से जो है गंदगी फैलने लगती है अपने शरीर के अंदर, इन्फेक्शन काफ़ी तेज हो जाता है, ठीक। तो ये वाली चीज़ है फ्लूइड को बैलेंस करने के लिए, और इन्फेक्शन को जब फ्लूइड बढ़ेगा तो फिर इन्फेक्शन बढ़ने लगते हैं बैक्टीरिया इन सब की वजह से। तो लिम्फ सिस्टम का काम ये होता है, लसीका प्रणाली का काम ये होता है, ध्यान रखना, ठीक। ऐसे ही पूछेगा लॉजिकल बेस्ड, बहुत ज्यादा फैक्चुअल बेस्ड ना पूछ के, फैक्चुअल भी याद रखना है, बेसिक भी याद रखना है, ठीक। Lymphatic Filariasis जो है इसको एक नेग्लेक्टेड ट्रॉपिकल डिजीज बोला जाता है, मतलब कि आपके उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग माना जाता है विश्व में, और ये पैरासिटिक यानी कि परजीवी डिजीज है जो कि माइक्रोस्कोपिक थ्रेड लाइक वॉर्म के द्वारा होता है। ये फैलाया जाता है किसके द्वारा? मच्छर के द्वारा। ये मच्छर बहुत खतरनाक चीज है यार, ठीक। ये एक जगह काटता है, दूसरे जगह छोड़ देता है, फिर चूस लेता है खून। तो ये मॉस्किटोज के द्वारा जो है पर्सन टू पर्सन ये फैलाया जाता है। हालांकि ये डिजीज किसकी है? परजीवी की है, ध्यान रखना। छोटे छोटे धागे माइक्रोस्कोप मतलब बहुत ही माइक्रोस्कोप से देखे जाने वाले धागे के बराबर वॉर्म के होते हैं, ठीक। ज्यादातर जो इन्फेक्टेड पीपल होते हैं वो एसिम्प्टोमेटिक होते हैं, पता भी नहीं चलता है उनको, ठीक। और कई लोगों में जो है जिनको पता चलता है उनको सब मतलब दिखता भी है भैया कि उनको जो है हाइड्रोसील हो गया है। जैसे देखो जब स्क्रोटम यानी कि अंडकोश में जो है आपका स्वेलिंग हो जाती है मेन में जो देखा जा रहा है, ठीक है। और आपका लिम्फे लिम्फेडेमा जो है ये कॉज की किसकी वजह से होता है? लिम्फ सिस्टम में अगर उसकी प्रॉपर फंक्शन नहीं हो रही है तो फ्लूइड का कलेक्शन होने लगता है, स्वेलिंग हो जाती है। और ये जो है ज़्यादातर लेग्स को जो है वो करता है, और आपका बाहों, स्तनों और जननांगों में भी होता है ये, ठीक। और स्वेलिंग और जो डिक्रीज्ड फंक्शन है लिम्फ सिस्टम का वो इसको डिफिकल्ट बना देता है, ताकि जब एक बार पानी भर गया, स्वेलिंग आ गई, तो ये बॉडी जो हमारी होती है ना वो जर्म से फाइट नहीं कर पाती, इन्फेक्शन फाइट नहीं कर पाती, और बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है और स्किन और लिम्फ सिस्टम जो है खराब हो जाती है, ठीक। और काफ़ी जो है स्किन बहुत हार्ड सी, सख्त सी हो जाती है, मोटी सी हो जाती है, और इसको एलिफेंटाइटिस बोलते हैं, ठीक। मतलब वो होते हैं ना हाथी ऐसा पैर हो जाता है, ऐसा बोलते हैं। और कई सारे जो बैक्टीरिया इन्फेक्शन होते हैं उनको प्रिवेंट किया जा सकता है अगर आप स्किन की हाइजीन रखो, उसको धुलते रहो अच्छे से, केयर करो, सुखाते रहो तो हो जाता है। ट्रीटमेंट यही है। एडल्ट वॉर्म अगर आपके अंदर है तो एक मेडिसिन होती है, मेडिसिन याद रखना जरूरी है, डाई डाई इथाइल कार्बामाजाइन, ठीक। डाई इथाइल कार्बामाजाइन जो है मेडिसिन है, ईयरली डोज होती है, साल में एक बार लेनी है, लेना चाहिए। और इससे क्या होता है कि जो माइक्रोस्कोपिक वॉर्म है ब्लड में जो घूम रहे हैं वो खत्म हो जाते हैं, मर जाते हैं। और देखिए जो ड्रग है वो सारे वॉर्म्स को, एडल्ट वॉर्म्स को खत्म नहीं कर पाती, लेकिन ये कम से कम ये चीज़ कर देती है कि आप किसी और को जो है इन्फेक्ट नहीं कर पाओगे। तो कम से कम खुद के लिए नहीं तो मतलब खुद को तो आप रोको ही जहां पर आपके अंदर डिजीज है, साथ ही साथ आप आगे ना फैलाओ, इसके लिए भी जो है एक नैतिक जिम्मेदारी के तौर पे आपको ये ड्रग खानी चाहिए, ठीक।
प्रिवेंट करता है लिम्फेडेमा। और भाई कैसे हम लिम्फेडेमा को रोक सकते हैं? अगर आप वॉश करो जहाँ पे भी स्किन जो है स्वेलिंग हो गई है उसको फिर ड्राई करो हर दिन, और लेग्स और ये वही सारी चीज़ें, फ्लूइड व्लूइड को जो है रोज़ आप अगर रात को लेटो तो या फिर कभी भी दिन में या रात में पैर को ऊपर कर लो, ठीक, ताकि जो फ्लूइड है वो पूरे में चला जाए, ठीक, एक जगह रुके ना। और एक्सरसाइज करो, फ्लूइड रुके ना, उसके लिए इन्फेक्शन जो भी वुंड्स हैं उनको डिसइंफेक्ट करो ताकि वहाँ पे जो है एंटी फंगल एंटी बैक्टीरियल खाओ, ये सारी चीज़ें हैं। शूज़ पहनो, मतलब क्योंकि पैर इतना बड़ा हो जाता है कि आपको शूज़ फिर वो बहुत बड़े से पहनने पड़ते हैं एडजस्ट करने वाले, ये वाली चीज़ है, ठीक। तो हमारा जो 13 जुलाई का आज जो क्वेश्चन है, फ्री जो आपका चलता है ये daily UPSC mains GS answer writing free practice में ओनली upsc करके आप टाइप करोगे टेलीग्राम में तो आपको चाहे मिल जाएगा, वहाँ के डिस्क्रिप्शन ग्रुप में आप चले आना और जो है उसमें यहाँ पे आप आंसर लिख सकते हो और इवेल्युएट भी कर सकते हो, ठीक। ये सेल्फ ड्रिवन जो है ग्रुप है आप लोगों के लिए, मैं भी इसमें कभी कभी रिव्यू देता हूँ। आज का जो क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है वो देखिए बहुत सिंपल लेकिन बहुत ही खतरनाक जो है क्वेश्चन है। मैंने पूछा ये है कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी इन दोनों के बीच में अंतर स्पष्ट करिए उदाहरण के द्वारा, ठीक। Science and technology, science and technology पढ़ते रहो तो upsc क्या पूछ लेगा कि science और technology के बीच में क्या डिफरेंस है, आपको एग्जाम्पल के द्वारा बताना है। समझ में आ गई बात, ठीक। ये बिल्कुल बेसिक है जो आप हमेशा पढ़ते हो लेकिन ध्यान नहीं है तो वही चीज पूछेगा वहां पे। upsc पूछ सकता है तो बाकी स्टेट पीसीएस भी उसको फॉलो करके पूछ सकते हैं, ठीक। और आप लोग को लिस्ट आउट करना है, यानी कि सिर्फ लिस्ट लिखनी है, हर किसी को बताना नहीं है, बस खाली लिखना, जैसे इंस्पायर स्कीम है या फिर जो है मानक है या फिर और भी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या फिर ministry of science and technology के द्वारा जो चलाए गए हैं जो इनिशिएटिव हैं उनको आपको लिस्ट आउट करना है, ठीक। लिस्ट आउट अगर वर्डिंग आती है क्वेश्चन में तो आपको खाली लिस्ट करना है, ये नहीं करना है कि जो है आप उसके बारे में पूरी पूरी जो है essay लिखने लग गए, ठीक। अगला जो हमारा सेक्शन है उसका नाम है कॉमन एस पी से। इसमें हम लोग प्रीलिम्स से कैसे क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन कैसे सॉल्व करने चाहिए, किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, कौन कौन से मेथड, एलिमिनेशन मेथड, कैसे कैसे ट्रिक्स का यूज करना चाहिए, ये सब समझते हैं। देखिए यहाँ पर पहला जो टॉपिक है, जो पहला जो क्वेश्चन है वो है कि एविसीनिया मरीना से संबंधित जो कथन दिए उनमें से ट्रू कौन सा है। तो ये एक मैंग्रोव की स्पेसीज है, क्या ये सही है बताइए? क्या ये सही है कि मैंग्रोव होता है ये एविसेना मरीना, और ये प्रोमिनेंट होता है काफ़ी, और भारत में जो है काफ़ी ज़्यादा ये पाया जाता है, ऐसा लिखा गया है। और ये अपन ये ऐसी रेयर यानी कि दुर्लभ जो है आपकी आ, आ, प्लांट की स्पेशीज है जो 40% तक जो सॉल्ट है वो निकाल देता है अपने सॉल्ट ग्लैंड से लीव्स में। क्यों? क्योंकि ये मैंग्रोव है और समुद्री पानी में पाए जाते हैं, समुद्री पानी होता है खारा, तो अगर इसको जीवित रहना है तो सॉल्ट को जो है एक्सक्रीट करना पड़ेगा इसे, तभी ये हो पाएगा। लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा जो है एक्सक्रीट करता है, इसलिए जो है काफ़ी दुर्लभ भी है और काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है हमारे एक्वेटिक और मरीन वाला जो होता है ये इकोसिस्टम वहाँ के लिए, ठीक। रिसेंटली अभी क्या हुआ है, जो हमारे साइंटिस्ट हैं डीबीटी में, department of biotechnology, institute of life sciences और एसआरएम वाले डीबीटी पार्टनरशिप इन्होंने करी platform for advanced life sciences technology के लिए। और इन्होंने ऐसा जीनोम से, यानी कि जो हमारा जेनेटिक स्ट्रक्चर होता है ना, ऐसे ऐसे करके, ठीक, तो ये जो डीएनए वाला होता है इसमें देखिए क्या चीज़ होती है, एटीसीजी, ठीक। तो एटी हमेशा डबल बॉन्डिंग बनाता है और सीजी हमेशा जो है ट्रिपल बॉन्डिंग बनाता है। एडोनिन, थायमिन और साइटोसिन और ऐसे कुछ का नाम है, भूल गया हूँ मैं, एक बार आप लोग इसको जो है कमेंट करके बताइएगा, ठीक। तो एडवांस जो है जीनोम की इन्होंने डिकोड कर लिया है, सीक्वेंसिंग कैसे क्या होती है, ताकि हम ये समझ सकें कि सॉल्ट को सीक्रेट कैसे कराना है मैंग्रोव स्पीशीज कौन सी, एविसीनिया मरीना के अंतर्गत। तो देखिए यहाँ पे सारे ही स्टेटमेंट सही हैं। मैंग्रोव जो होते हैं वो यूनिक जो ग्रुप ऑफ स्पीशीज होते हैं, जैसे कि ये आपका जो है कोई नदी ऐसे आ रही है और ये पानी है सब पूरा समुद्री, तो जहाँ पे मिलते हैं इसको क्या बोलते हैं, इंटरटाइडल, यानी कि अंतर ज्वार, ज्वारीय मुहाना क्षेत्र बोल सकते हैं, या फिर इसको एस्चुरीज बोलते हैं, जहाँ पे फ्रेश वाटर और सॉल्टी वाटर जो है जाके मिलता है, ठीक। तो यहाँ पे इसको आप इकोटोन भी बोल सकते हैं। इकोटोन क्या होता है, देखिए ये स्थलीय जो इकोसिस्टम है, पारिस्थितिकी तंत्र है, और जो समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र है वो दोनों जहाँ मिल रहे हैं, तो एक इकोसिस्टम से दूसरे इकोसिस्टम का जो ट्रांजिशनल जो फेज होता है, जो एरिया होता है, उसको इकोटोन बोलते हैं। तो यहाँ पे जैव विविधता बहुत ज़्यादा होती है, ठीक। तो इंटरटाइडल एस्चुरीन रीजन में ये जो है मैनग्रोव पाए जाते हैं, और ये सैलिनिटी चाहे ज़्यादा भी हो तब भी उसको सहते हुए, अडाप्ट करते हुए जो है वहाँ पे रहते हैं, ठीक। सैलिनिटी क्या हुई, लवणता हुई। और ये ग्रो करते हैं आपके ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल, यानी कि उष्ण कटिबंधीय और उपोष्ण कटिबंधीय आकांक्षाओं, यानी कि जो है आपका अक्षांशों जो है लेटीट्यूड में पाए जाते हैं इक्वेटर के आसपास। ये जो है काफ़ी ठंडे उस जगहों पे नहीं उग पाते हैं आपके कौन, मैनग्रोव्स। अगला जो हमारा टॉपिक है जिससे क्वेश्चन बनाया आज हमारा, institute of cost accountants of India, ठीक। ये संस्थान है भारतीय लागत लेखाकार संस्थान संबंधित कुछ स्टेटमेंट है। ये 1960 में पहले एस्टेब्लिश किया गया था, कंपनीज एक्ट के अंतर्गत ये रजिस्टर की गई थी एज ए कंपनी। तो देखिए 1960 नहीं है, पहले था, तो पहला वाला स्टेटमेंट गलत है। और पूछा क्या गया है, ट्रू पूछा गया, यानी कि सही सत्य पूछा गया, तो पहला गलत हो गया, तो ये गलत, ये गलत। एलिमिनेशन मेथड के थ्रू हम बी आंसर निकाल सकते हैं डायरेक्टली, लेकिन यहाँ पे हमें पढ़ना भी चाहिए। अर्स्टवाइल ऑब्जेक्टिव क्या है, पहले क्या उद्देश्य इसका ये था कि हम संवर्धित करें, रेगुलेट करें, ठीक, विनियमित करें और विकास करें जो प्रोफेशन है कॉस्ट अकाउंटेंसी का, ठीक, कॉस्ट अकाउंटेंसी को बढ़ावा देने की बात कर रहा है ये। और जो है only recognise statutory professional organisation था, वैधानिक सिर्फ एक जो है वैधानिक जो है मान्यता प्राप्त जो है ये प्रोफेशनल आपका ऑर्गेनाइजेशन था जो लाइसेंस जिसको मिला था भारत में, जो स्पेशलाइजली मतलब स्पेशलाइज था वर्क और कॉस्ट अकाउंटेंसी में, ठीक। तो दूसरा और तीसरा सही है। 1944 में इसको चालू किया गया था। अभी एमओयू हुआ है आई सी ओ आई ओ ए आई और यूके के जो आपके चार्टर सर्टिफाइड अकाउंटेंट्स एसोसिएशन है आई सी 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 ए, तो उन दोनों के बीच में मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हुई है कि हम लोग जो है, हमने जो दे दिया भारत में आप उसको मान्यता दे देना, आपने जो दे दिया हम उसको मान्यता दे देंगे, भारत में काम कर सकते हैं सीए एक दूसरे के यहाँ। बस ये मेन यहाँ पे उद्देश्य है। इसी के साथ में हमारा आज का सेशन खत्म होता है। अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक का बटन तोड़िए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर और सब्सक्राइब करके जोड़िए, ताकि हम लोग जो है मोटिवेट रहते रहें और इसी तरीके से लिए आपके लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट लाते रहें। तो चलिए कल फिर से मुलाकात होगी सुबह 10 बजे, तब तक के लिए लेते हैं आप लोगों से अलविदा। खूब पढ़िए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है। वंदे मातरम।